सो अब एक प्रॉब्लम और सॉल्व करते हैं ओके तो प्रॉब्लम क्या है पहले वो समझते हैं, फिर उसको स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करेंगे। Let capital P be a singly link list एक आपकी लिंक लिस्ट गिवन है और कैपिटल पी क्या है उसका स्टार्टिंग यानी हेड नोड है ओके यानी हेड नोड का एड्रेस जो है वो कैपिटल पी से, जैसे नॉर्मली जो हमारा सिंगल लिंक लिस्ट होता है उसमें क्या होता है, जो आपका पॉइंटर होता है जो फर्स्ट नोड को पॉइंट करता है उसको हेड से डिनोट करते हैं, यहाँ वो क्या आपका कैपिटल पी ओके। नेक्स्ट है let capital Q be the pointer to an intermediate node X, यानी वही आपकी जो सिंगल लिंक लिस्ट गिवन है उसमें कोई एक आपका इंटरमीडिएट नोड एक्स है, उसको कैपिटल क्यू पॉइंटर जो है पॉइंट कर रहा है। What is the worst case time complexity of best known algorithm to delete the node X, यानी जो पॉइंटर कैपिटल क्यू जिस नोड को पॉइंट कर रहा है वो नोड एक्स है, उसको डिलीट करेंगे तो कौन सा वो एल्गोरिथम होगा, उसकी वर्स्ट केस जो है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड आउट करेंगे तो उसमें कौन सा ऑप्शन होगा। तो क्वेश्चन क्या गिवन है, क्वेश्चन आपको एक लिंक लिस्ट गिवन है ओके। और लिंक लिस्ट में ये क्या आपका पी यानी स्टार्टिंग नोड, सपोज that इसका एड्रेस क्या है आपको हंड्रेड, सपोज that इसकी वैल्यू वन और ये नेक्स्ट नोड इस तरीके से दिया हुआ है। लिंक लिस्ट क्रिएट कर लेते हैं, उसके बाद इसको डिलीट करते हैं। सपोज that total four node है, तो लास्ट में क्या होगा नल, फॉर एग्जांपल इसकी वैल्यू वन है, ये इसका एड्रेस है टू हंड्रेड, ये इसका एड्रेस है थ्री हंड्रेड और ये आपका फोर हंड्रेड। तो इसका नेक्स्ट पार्ट क्या होगा टू हंड्रेड और इसमें वैल्यू सपोज that to है तो ये आपका थ्री हंड्रेड हो जाएगा और ये हो जाएगा फोर हंड्रेड। सपोज that इसकी वैल्यू क्या है फोर, ओके, ये हो जाएगा। और यहाँ जो क्वेश्चन में मेंशन है कि पी जो है स्टार्ट यानी लिंक सिंगल लिंक लिस्ट जो है तो स्टार्टिंग नोड को, को जो है पी पॉइंट करा और क्यू जो है वो आपका इंटरमीडिएट नोड एक्स को पॉइंट करा है। तो इंटरमीडिएट नोड का मतलब ना तो वो स्टार्टिंग नोड होगा ना तो लास्ट नोड होगा। तो सपोज that ये अज्यूम करते हैं कि ये आपका नोड क्या है एक्स है ओके, इसको क्या कर रहा है पॉइंटर क्यू पॉइंट कर रहा है, ये आपको क्वेश्चन में गिवन। अब क्या करना है हमें इसको डिलीट करना है। तो इसको डिलीट करने के लिए क्या करेंगे, हम लोगों ने जो डिलीशन वाला पार्ट जो डिस्कस किया था कि डिलीट करने के लिए उसके पहले वाले के पास अगर यानी इसके प्रीवियस में एड्रेस जो है एक पॉइंटर होता था तो क्या करते थे क्यू के नेक्स्ट वाले को इसमें साइन कर देते और ये क्या करते थे डिलीट कर देते। यानी सिंपली क्या है, अगर कोई एक पॉइंटर होता है यहाँ पे, फॉर एग्जांपल एक पॉइंटर यहाँ टी होता तो क्या करेंगे टी के नेक्स्ट में क्या करेंगे क्यू के नेक्स्ट के, तो क्यू का नेक्स्ट टी का नेक्स्ट का मतलब ये वाला ब्लॉक और क्यू का नेक्स्ट का मतलब फोर हंड्रेड। अगर इसके एड्रेस को सिंपली क्या कर देंगे टी के नेक्स्ट में, टी के नेक्स्ट में अगर क्यू का नेक्स्ट, क्यू का नेक्स्ट, तो क्यू का नेक्स्ट कितना फोर हंड्रेड, तो फोर हंड्रेड को अगर टी के नेक्स्ट में असाइन करेंगे तो क्या होगा यहाँ पे फोर हंड्रेड आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा इसके बीच में एक लिंक क्रिएट हो जाएगी और ये डिलीट जो है यानी ये लिंक आपका क्या हो जाएगा ब्रेक हो जाएगा ओके। और सिंपली क्या कर देंगे फ्री क्यू और Q which is equals to null, ऐसे ही करते थे।
ये हो जाएगा। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि सिर्फ आपको ए, एक पॉइंटर दिया पी जो स्टार्टिंग नोड को पॉइंट कर रहा है और दूसरा पॉइंटर जो है वो क्यू है जो कि उस इंटरमीडिएट नोड को पॉइंट करना है, कर रहा है जिसको हमें डिलीट करना है। इसके पहले कोई भी पॉइंटर नहीं है। तो इसका एक सिनेरियो ये हो सकता है कि हम स्टार्टिंग से ट्रेवर्स करते हुए यहाँ एक टेम्प्रेरी वेरिएबल ले लें, ओके, एक टेम्प्रेरी पॉइंटर हमने ले लिया जो कि स्टार्टिंग, यानी ये क्या है आपका टी को इसको पॉइंट करेगा स्टार्टिंग, यानी सिंपली क्या करेंगे टी में जो पी का एड्रेस है वो असाइन कर देंगे। तो ये क्या हो जाएगा आपका स्टार्टिंग नोड। इसको ट्रेवर्स करते हुए जाएंगे कब तक, क्यू, क्यू जो आपका दिया हुआ है इसके पहले वाले नोड पर स्टॉप करेंगे। तो ये ट्रेवर्सल में क्या होगा, इसके टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी ऑर्डर ऑफ एन। सपोज अगर आपका एन एलिमेंट है और लास्ट नोड, लास्ट नोड से पहले वाले पहुंचना है तो उससे पहले क्या होता है N minus two number of जो है आइट्रेशन हमको करना होगा, तो which is approximately order of N. तो अगर इस सिनेरियो को यूज करेंगे तो क्या आएगा, ऑप्शन वन आ जाएगा। लेकिन हमें क्या करना है, बेस्ट नोन एल्गोरिथम। तो हमें क्या करना है, वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब ये है कि ये तो वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी में ऑर्डर ऑफ एन आ जाएगा, लेकिन वर्स्ट केस का मतलब क्या होता है कि वर्स्ट सिनेरियो में बेस्ट परफॉर्मेंस जो दे उसको कहते हैं वर्स्ट केस। तो क्या करेंगे इसके लिए, इसके लिए सिंपली क्या कर सकते हैं, एक टेम्पररी वेरिएबल हमने ले लिया एक, अब इसको दूसरे सिनेरियो से देखते हैं। ये तो ये हो गया कि इसको करेंगे, अगर इस अप्रोच को फॉलो करेंगे तो क्या होगा आपका ऑर्डर ऑफ एन टाइम, तो इसका मतलब ऑप्शन है, बट ऐसा नहीं है, इसमें क्या है वो देखते हैं। अब सिंपली हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या है, एक नोड और ले लेते हैं, आ, ये आपका है सपोज that ये इसका एड्रेस है 500, तो ज़्यादा इजी होगा एक्सप्लेन करना, 5 है और ये नल है, सपोज that इसका एड्रेस है 500, अगर ये नोड ले लिए, ओके, और इस नोड को हमें डिलीट करना है, ये करंट से नहीं, ये एक्स है, तो एक नया टेम्परेरी जो है पॉइंटर ले लेंगे, सपोज that वो क्या है आपका टी, वो नेक्स्ट नोड को पॉइंट करेगा, क्योंकि प्रीवियस वाले को तो हम ले ही नहीं सकते। प्रीवियस वाले के क्या होगा, हमें स्टार्टिंग से ट्रैवर्स करेंगे, तो स्टार्टिंग में ट्रैवर्स के लिए order of N time approximately लगेगा, लेकिन नेक्स्ट वाले को हम असाइन कर सकते हैं। वो कैसे, सिंपली क्या करेंगे, जो क्यू का नेक्स्ट है, क्यू का नेक्स्ट क्या है आपका 400, तो क्यू के नेक्स्ट को, यानी क्यू का नेक्स्ट क्या होगा 400, हमने एक टेम्परेरी वेरिएबल लिया स्ट्रक्ट नोड एस्ट्रिक ये टी दिया हुआ, ओके, यानी टेम्परेरी वेरिएबल जो होगा वो क्या होगा, ये आपका नहीं, ये तो प्रीवियस केस जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, और ये आपका गेट 2004 में क्वेश्चन पूछा गया। एक पॉइंटर ले लिया स्ट्रक्ट नोड एस्ट्रिक टी, और T which is equals to Q का नेक्स्ट, ये असाइन कर दिए, तो टी क्या होगा, ये नेक्स्ट जो है उसको पॉइंट कर रहा होगा। सिंपली करना क्या है, हमें डिलीट क्या करना है इसको, तो क्या करें, तो इसका मतलब ये है कि अगर करंट सिनेरियो में इसकी वैल्यूज देखेंगे तो क्या आएगा 1 2 3 4 एंड 5, ये सारी डेटा पार्ट्स हैं। तो लेकिन हमें रिजल्ट क्या करना है, यानी ये जो आपका नोड जो क्यू जिसको पॉइंट कर इसकी वैल्यू 3 है, तो ये क्या आना चाहिए, रिजल्ट आना चाहिए 1 2 4 5, यानी अगर हम फिर से ट्रैवर्सल परफॉर्म करें तो इसका एट the end result क्या आना चाहिए 1 2 4 5, यानी जो डेटा पार्ट 3 को कंटेन करता है उसको हमें डिलीट करना है।
तो सिंपली क्या कर सकते हैं, अगर इस नोड की वैल्यू को यहाँ कॉपी कर लें, यानी ये आपकी वैल्यू क्या है फोर, तो सिंपली क्या कर दिया, नेक्स्ट पार्ट में क्या करेंगे, क्यू के डेटा पार्ट में, क्यू का डेटा पार्ट क्या है थ्री, इसमें क्या कर दिया टी का डेटा पार्ट कॉपी कर दिया। अगर क्यू के डेटा पार्ट में क्यू का डेटा पार्ट विच यानी टी का डेटा पार्ट क्यू के डेटा पार्ट में अगर असाइन कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, फोर यहाँ आ गया। ओके, फोर यहाँ हो जाएगा। और क्या करेंगे, क्यू के नेक्स्ट में टी का नेक्स्ट, नेक्स्ट जो है क्यू के नेक्स्ट में क्या कर देंगे, क्यू का next which is equals to T का नेक्स्ट। तो टी का नेक्स्ट क्या है, टी करंटली इस पर्टिकुलर नोड को पॉइंट कर रहा है, टी का नेक्स्ट क्या है फाइव हंड्रेड, इसका मतलब ये ये एड्रेस अगर इसमें असाइन करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव हंड्रेड, इसका मतलब ये लिंक आपकी ब्रेक हो जाएगी और ये किसको पॉइंट करेगा, इस पर्टिकुलर नोड को। ओके, अब इस टी को डिलीट कर देंगे तो सिंपली क्या करेंगे, फ्री फ्री फंक्शन कॉल करेंगे, फ्री कौन सा पॉइंटर है टी, तो ये टी आपका फ्री हो गया, इसका मतलब पॉइंटर टी जिस पर्टिकुलर मेमोरी को पॉइंट कर रहा होगा वो क्या हो जाएगी आपकी डी एलोकेट एट मीन्स फ्री हो जाएगी। उसके बाद क्या करें, इस पॉइंटर को जो है क्या कर देंगे, नल कर देंगे, तो T which is equals to null. तो अब करंटली क्या होगा, करंटली ये सारी चीज़ें डिलीट हो गई और ये लिंक भी चली गई। तो अब क्या है, तो जो जो आपका देखो ये ये क्या है, ये नोड था एक्स, तो एक्स नोड डिलीट करने का मतलब ये जो डेटा कंटेन किया उसको डिलीट करना है। एक्स नोड क्या है, उसकी नेमिंग, खाली सिर्फ हमने नेमिंग कर दिया कि ये आपका एक इंटरमीडिएट नोड है। डिलीट क्या करना है, ये सारी इन्फॉर्मेशन, यानी ये पॉइंटर जिसको पॉइंट करा है इसको, और ये जो आपका जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको डिलीट करना है। तो सिंपली क्या किया, नेक्स्ट वाले पार्ट से सारा कुछ इन्फॉर्मेशन इसमें कॉपी कर लिया, एक टेम्प्रेरी पॉइंटर नेक्स्ट वाले के लिए किया था स्ट्रक्ट नोड टी और T is equals to Q का नेक्स्ट एक टेम्प्रेरी पॉइंटर लिया। अब उसकी सारी इन्फॉर्मेशन को इसमें कॉपी कर लिया, यानी प्रीवियस नोड में। ओके, उसके बाद क्या कर दिया, इसको डिलीट करेंगे तो करंटली क्या है, वो जो इंटरमीडिएट नोड यानी जो भी डिटेल्स उसकी जो भी इन्फॉर्मेशन थी वो डिलीट हो गई। तो अब इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखते हैं, यानी इसमें कौन सा ऑप्शन होगा। तो सिंपली क्या किया, एक टेम्पररी पॉइंटर लिया, उसके बाद क्या किया, ये असाइनमेंट ऑपरेटर, ये दूसरा असाइनमेंट, ये तीसरा असाइनमेंट और ये और ये। ओके, तो ये क्या है, ये सारे ऑपरेशंस है। तो, तो ये सारे ऑपरेशंस अगर देखेंगे, अगर वन यूनिट ऑफ टाइम इसमें लगा, वन यूनिट इसमें, वन यूनिट इसमें, अगर देखेंगे total five unit of time which is equals to constant time, इसलिए इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या हो जाएगी, ऑर्डर ऑफ वन। तो ऑप्शन कौन सा होगा, डी। ऑर्डर ऑफ एन इसका जो है आंसर नहीं, वो क्या होगा, ऑर्डर ऑफ वन। तो हमें इस तरह, ये बहुत ही interesting question है और बहुत ही मतलब एक तरीके से कह सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। तो ओवरऑल ये है कि हम जब क्वेश्चन को देख रहे होंगे तो सिर्फ वर्स्ट केस का मतलब ये नहीं कि वर्स्ट केस देखा और सीधे ट्रैवर्स करते हुए पहुंचे वहाँ तक, order of n time delete किए खत्म और ऑप्शन लगा वो, लेकिन ऐसा नहीं करना, हमें केयरफुली क्वेश्चन को समझना है कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्या हम इससे और इफिशिएंट। तो वर्स्ट केस कॉम्प्लेक्सिटी में नॉर्मली कंफ्यूजन है कि वर्स्ट केस का मतलब वर्स्ट सिनेरियो है, वर्स्ट केस का मतलब ये है कि वर्स्ट सिनेरियो में जो बेस्ट परफॉर्म करेगा उसको देखेंगे, तो ये क्या आएगा आपका ऑर्डर ऑफ वन। तो ये था आपका जो है क्वेश्चन और ये इसका सोल्यूशन, दैट्स इट।